Bharati News, सीधा, सटीक और निष्पक्ष।
नमस्कार दोस्तों, टीम Bharati News आज अपने एक्सक्लूसिव कवरेज के लिए, I mean special coverage के लिए आज आया है सोनीपत ज़िले में स्थापित ये Bhagat Phool Singh Mahila Mahavidyalaya में। ये यूनिवर्सिटी वैसे तो लोगों ने शायद जानी या सुनी ना हो, बट मुझे लगता है कि जहाँ इसके नाम और इसकी छाप होनी चाहिए वहाँ इन्होंने अपनी छाप ज़रूर बनाई हुई है। सोनीपत ज़िले की ये बहुत मशहूर यूनिवर्सिटी है। इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि यहाँ पे वुमेन एम्पावरमेंट बहुत देखने को मिलेगी, क्योंकि ये ओनली एंड ओनली यूनिवर्सिटी हमारी गर्ल्स के लिए है। तो मैं यहाँ पर आज अपनी बच्चियों से बात करने आई हूँ, जानने आई हूँ उनका कैसा लाइफस्टाइल है, क्या उनका फीडबैक है अपनी इस यूनिवर्सिटी और यहाँ के एजुकेशन सिस्टम को लेके। वैसे आप सोच रहे होंगे कि टीम Bharati News यहाँ पे क्या करने आया है। जी, हमें यहाँ पे बच्चों ने स्पेशल कवरेज के लिए बुलाया है। इनके रियल टाइम फीडबैक के लिए हम आपके पास आपके लिए एक स्पेशल स्टोरी ढूंढ ही रहे थे, तो उस बीच मुझे यहाँ का पता लगा। और वैसे अभी अभी हाल फिलहाल में इस यूनिवर्सिटी को नैक ने बी प्लस प्लस ग्रेड से एक्रेडिटेट भी करा है, तो इनको इस चीज़ की भी तो टीम Bharati News को बधाई देना बनता ही था। तो चलिए बिना टाइम को ज़्यादा व्यय करते हुए हम करते हैं बच्चों से खास बातचीत, और यहाँ मैं आपको दिखाऊंगी वुमेन एम्पावरमेंट का असली नज़ारा और सही एग्जाम्पल। तो जैसे कि आज मैंने आपको बताया कि मैं Bhagat Phool Singh Mahila Vishwavidyalaya में आई हुई हूँ और वुमेन एम्पावरमेंट का मुझे लगता है आप ये नज़ारा देखकर बिल्कुल सही समझ रहे होंगे। यहाँ पे मेरे आसपास बहुत अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी बच्चियाँ हैं, तो मैंने सोचा कि इनसे ही पूछूं। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल सेट करती हैं वुमेन एम्पावरमेंट का और ये बताती हैं कि भारत को इसकी सख्त ज़रूरत है। इनसे ही करते हैं इनसे खास बातचीत और जानते हैं इनकी कहानी इन्हीं की ज़ुबानी। हेलो my dear friends, कैसे हैं आप?
Hello ma'am, I am all fine, what about you?
I am good. तो आज टीम Bharati News को आपके कैंपस में आने का मौका मिला और हमने जानना चाहते हैं हम यहाँ पे कि क्या-क्या फैसिलिटीज़ हैं। पहले तो आप मुझे अपना नाम और कोर्स बताइए।
Uh, मेरा नाम कुनिका है और मैं यहाँ पे बीटेक सीएससी की स्टूडेंट हूँ, सेकेंड ईयर स्टूडेंट।
कुनिका, आप BTech CSC second year student हैं, मैं आपके कैंपस में आई हूँ। आप वैसे यहीं से बिलोंग करती हैं या किसी और सिटी से हैं आप?
मैम मैं रेवाड़ी से बिलोंग करती हूँ और मैं यहाँ पे हॉस्टलर हूँ।
तो आप रेवाड़ी से यहाँ पर बीटेक सीएससी करने के लिए आई हैं। कैसा, कैसे आपने ये सोचा कि मुझे इसी, अ, कॉलेज में या इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन चाहिए, या फिर क्या प्लानिंग्स थी, आपको कैसे पता लगा इस यूनिवर्सिटी के बारे में, यहाँ पे कोर्स के बारे में?
मैम ये तो देखो पहले से डिसाइडेड था कि इंजीनियरिंग ही करनी है। Then जैसे कि स्टेट यूनिवर्सिटीज़ के फॉर्म निकलते हैं हरियाणा टेक्निकल काउंसिल के थ्रू, तो उसमें हमने इसमें अप्लाई किया and then I got admission here and I am very lucky to have this.
आप सभी बच्चे बाहर से हैं, सारे बच्चे आउट ऑफ स्टेशन स्टूडेंट्स हैं। आप कहाँ से हैं बेटा?
मैम मैं रेवाड़ी से।
आप भी रेवाड़ी से हैं, तो आप भी यहाँ पर हॉस्टलर हैं।
Yes ma'am.
तो आपको ये अंदर एक अलग सी दुनिया, मैं तो पूरा आपका कैंपस घूम चुकी हूँ, बहुत शांत, और हमें कभी-कभी ऐसा एनवायरनमेंट चाहिए भी होता है लाइफ में, एक ऐसा फेज़ आता है, बट इतना रेगुलर तीन इयर्स के लिए यहाँ रहना, थ्री टू फोर इयर्स का I hope आपका बीटेक होता है, आपको कैसा फील होता है?
मैम यहाँ बहुत कुछ है सीखने के लिए तो बहुत अच्छी जगह है ये।
जैसे कि क्या सीख सकते हैं?
यहाँ हर मंथ फेस्ट होते हैं जिनमें आप और बहुत सारे कोर्सेज़ हैं जैसे कि फ़ॉरेन लैंग्वेज कोर्स और बहुत कुछ एक्टिविटीज़ है जिनके थ्रू हम सीख सकते हैं।
आप भी हॉस्टल में रहते हैं, आप कहाँ से आए हैं बच्चे?
भिवानी हॉस्टलर।
अच्छा, भिवानी किधर पड़ता है बेटा?
भिवानी यहाँ से दो घंटे की दूरी पे।
तो लगभग, अच्छा, लगभग कितने टाइम बाद आप अपने घर जा पाते हो?
एक महीने के अराउंड, एक महीने के बाद जाते हैं। रेयरली कभी कभार दो महीने भी हो जाते हैं।
तो ये लगन है या फिर टाइम नहीं मिलता है जाने का?
टाइम भी नहीं मिलता है और डेली डेली नहीं जाया जाता ना, ट्रैवलिंग में फिर दिक्कत होती है।
और बीटेक के कौन से ईयर में हैं आप?
सेकेंड ईयर।
सेकेंड ईयर में। प्लेसमेंट कैसी है यहाँ पे इस यूनिवर्सिटी में?
अभी लास्ट ईयर जो प्लेसमेंट्स हुई थी उसमें हमारे जो सुपर सीनियर्स थे उन सबकी प्लेसमेंट हो गई थी।
कौन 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 सी कंपनीज, अगर आप बताओ कौन सी कंपनीज आती हैं?
लास्ट टाइम नगैरो कंपनी आई थी and I have not about, I haven't discussed with seniors like.
That's so nice. तो मैं इधर अपने कुछ बच्चों के पास आती हुई, मेरा इंतज़ार कर रहे हैं बेसब्री से कि कब कैमरा और कब माइक हमारे सामने आएगा, तो इस एक्शन के लिए आप तैयार हैं। आप कहाँ से हैं बच्चे?
Ma'am I am from Bhiwani.
Bhiwani. तो सब सब मिलजुल के सबने डिसाइड करा था कि हमें यहीं आना है, कोई रेवाड़ी से, या ग्रुप बना लिया था?
नहीं ma'am, actually I have prepared for JEE Mains examination and through Haryana counselling I got the admission here.
आपको इस यूनिवर्सिटी में आफ्टर ट्वेल्थ कैसे पता लगा कि this is a good university and I should join this?
Ma'am actually Haryana counselling के फॉर्म निकले थे तो मेरे पापा ने मुझे बताया था कि ये फॉर्म फिल कर दो, तो by chance I got admission here and I am very happy.
ऐसा कोई लाइफ में डिटर्मिनेशन था कि अगर आगे जाके मुझे ग्रेजुएट कोर्स करना है तो वो वुमेंस कॉलेज से ही करना है, कोएड में नहीं पढ़ना?
नहीं, ऐसा तो कभी नहीं सोचा था कि मतलब स्पेशली वुमेंस में जाना है, लेकिन हाँ ये भी अच्छा मौका है। जैसे हरियाणा काउंसलिंग के थ्रू हमारा हुआ है क्योंकि हम बीटेक कोर्स में कर रहे हैं, तो फिर ये भी काफ़ी अच्छा यूनिवर्सिटी है यहाँ पर भी।
और स्कूलिंग आपकी कोएड थी या वो भी गर्ल्स स्कूल से था?
कोएड थी।
तो अब आपको कुछ अलग सा नहीं लगता है लाइफ में कि एक सडन चेंज है? Because coed की अपनी अलग फैसिलिटीज़ होती हैं। दो मैं भी गर्ल्स कॉलेज से ही मैंने अपनी ग्रेजुएशन करी है फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी, बट मैं आपसे जानना चाहूँगी कभी आपको ऐसा फील नहीं होता like what are we doing here, एक अलूफ सा कैंपस, ठीक है शांति एक वक्त तक ही अच्छी लगती है?
लगता है कभी कभी स्टार्टिंग में ज़्यादा लगता था, लेकिन अब आदत हो गई है।
आदत हो गई है। तो यहाँ पे आपको क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलती हैं? आप शाम को जब आफ्टर क्लासेस तो आप क्या क्या इंजॉय कर सकते हो?
मैम एक तो ये कैंपस इतना बड़ा है कि एक्सप्लोर <laughs> करने में काफ़ी टाइम चाहिए। हम स्टार्टिंग में आए थे तो बैकग्राउंड का भी बहुत ज़्यादा सुंदर है, बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर किया। जैसे मार्केट एरिया यहाँ पे पॉसिबल है कि बाहर नहीं जाना पड़ता, ज़्यादा दूर नहीं है, हमें जो चीज़ चाहिए तो वो यहाँ अवेलेबल है।
और बीइंग इन गर्ल्स कॉलेज कोई रिस्ट्रिक्शंस, कोई आना जाना, हॉस्टल रिस्ट्रिक्शंस, ये सब आप फेस करते हो?
नो मैम, इतना तो रिस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन एक टाइम लिमिट है, रात को आठ बजे तक हमें हॉस्टल में जाना होता है, अटेंडेंस होती है।
ओके, अब जैसे कि मुझे इस बच्ची ने बताया कि अब आपके यहाँ पे फेस्ट भी होते हैं, तो किस तरीके के फेस्ट होते हैं? सारे एजुकेशनल फेस्ट होते हैं या डांस वांस वाले भी होते हैं?
मैम सब तरीके के होते हैं, डांस वगैरह भी होता है और अभी फ़िलहाल यूनिफेस्ट चल रहा है, वो हमारी दूसरी यूनिवर्सिटी जो लिंक है इससे वहाँ पर चल रहा है।
तो this is your proud decision कि you are a part of this, you are proud of it.
Yes ma'am, we are proud of it.
आप कौन से ईयर में हैं बच्चे? कौन सा ईयर है आपका बीटेक का?
मैम बीटेक फोर्थ ईयर है।
तो I think you are about to be placed, so what expectations you have from your campus?
Ma'am placement के लिए बुलाया रहे हैं, कंपनी महिंद्रा टेक भी आई थी, बायजूस कंपनी भी आई थी, हम लोग इंटरव्यू में भी बैठे थे। अब उनका रिजल्ट आना बाकी है कि हम सिलेक्ट हैं या नहीं।
और यहाँ पे एजुकेशन फैसिलिटीज़ कैसी हैं? वैसे पहले मुझे एक बहुत इच्छुकता है ये जानने की कि सारी फीमेल टीचर्स ही हैं?
नहीं, सारी फीमेल नहीं है, मेल स्टाफ भी है, but most of female staff है यहाँ पे।
ओके, आप रहते कहाँ पे हो बेटा, कहाँ से आए हो आप?
I am from Delhi.
आप दिल्ली से हो, तो आप दिल्ली की एक चकाचौंध वाली लाइफ और ये ये तो मुझे लगता है आपके लिए तो एक बहुत बड़ा सेटबैक सिचुएशन है, उसके लिए आप क्या कहोगे?
बस किस्मत की बात है, वो यहाँ पे हो गया एकदम।
अब ये आप किस्मत को कोस रहे हैं या किस्मत को कह रहे हैं कि किस्मत ने आपका साथ दिया?
किस्मत ने साथ दिया, क्योंकि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी सबसे बड़ी बात ये है। मेरे।
तो वो वाला जो किस्मत वाला स्टेटमेंट था ना, उसमें एनर्जी होनी चाहिए थी। जिस तरीके से आपने बोला, मुझे लगा कि बच्चे तो बहुत खुश हैं और आप एक अकेले दुख भरे बच्चे की हो सकते हो। ये ये जील से बोल रहा है हमें। आप कहाँ से हैं बेटा?
Ma'am I am from Kurukshetra.
Kurukshetra, तो वो भी मुझे लगता है बहुत डिस्टेंस है यहाँ से।
Yes ma'am, about three kilometre है यहाँ से।
तो कुरुक्षेत्र, हिसार, ये सब आई थिंक वहाँ पे कुरुक्षेत्र की तो अपनी भी खुद की एक यूनिवर्सिटी है, फिर वहाँ से ऑल द वे यहाँ आना का क्या मतलब?
वो तो मैम काउंसलिंग हमने फॉर्म फिल किया था तो यहाँ हम मुझे एडमिशन मिला तो मैं उसके थ्रू यहाँ आई।
And your life was ambition to be in this girls college या फिर ये बाय चांस था?
नो मैम, ये कोई ऐसे प्री मतलब कोई सो, कभी सोचा नहीं था कि गर्ल्स में ही जाना है, बट मिल गया तो अच्छी बात है।
और लगभग कितने टाइम तक आप अपने घर जाते हो?
वन मंथ में चले जाते हैं एक बार तो।
यहाँ से कोई एक्स्ट्रा फैसिलिटीज़, एजुकेशन तो मैंने सुन लिया बच्चों से कि बहुत अच्छी एजुकेशन सिस्टम है, एनरिच लाइब्रेरी है आपकी, तो ये बुक्स इशू कराना, आपको कभी लगता है कि बहुत अलग से गांव या शहर हम कहें, जो दो ही आपका कैंपस बहुत अच्छा है, एक शहर एक सिटी की तरह ही डेवलप्ड है, तो ऐसी कोई फैसिलिटी जो आपको लगती हो जिस चीज़ की कमी हो?
ऐसी तो कोई कमी नहीं है बट अच्छा लगता है कि यहाँ पे खुद के लिए हमें टाइम मिलता है कि हम खुद को टाइम दे सकते हैं यहाँ रह के, अपने आप पर फोकस कर सकते हैं और जो भी हमें लाइफ में आगे अचीव करना है उस पर हम काम कर सकते हैं। तो यहाँ रह के एक अच्छी मतलब एनवायरनमेंट भी अच्छा है और खुद पे टाइम भी लगा सकते हैं हम।
वैसे मैंने सुना है इंजीनियर सारी रात किताबों में रहते हैं, पढ़ते रहते हैं और फ़ोन का भी बहुत ज़माना है, तो आप किस साइड पे ज़्यादा गिरे हुए हैं?
यहाँ रह के तो मैम I think environment पे हमारा ज़्यादा कंसंट्रेशन रहता है क्योंकि यहाँ पे चारों ही ओर बहुत ज़्यादा हरियाली है और अच्छा माहौल है। मौसम भी काफ़ी अच्छा रहता है यहाँ पे, जैसे कई जगहों पे मौसम ख़राब होता रहता है, यहाँ पे मौसम काफ़ी ठीक है, तो वो उस साइड हमारा ज़्यादा कंसंट्रेशन है।
अच्छा, बच्चों ने मुझे बताया कि यहाँ पे फेस्ट होते हैं, वो भी डांस वाले भी होते हैं, एजुकेशनल फेस्ट भी होते हैं, तो I am very glad and surprise to see that. मेरे कॉलेज में भी होते थे बट इतने अच्छे जितने ज़ोर शोर से आप बोल रहे हो शायद मैं ना बोल पाती। तो आप अदर देन डांस फेस्ट और these cultural festivals कुछ स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ हो जो आपके यहाँ प्रोवाइडेड हो?
यस मैम, यहाँ पे जिम भी है और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में काफ़ी सारे गेम है तो हम ज्वाइन भी कर सकते हैं और यहाँ स्पोर्ट्स के काफ़ी सारे इवेंट्स भी ऑर्गेनाइज होते हैं।
अच्छा, जिम भी कर लेते हैं बच्चे, तभी ये सारे बच्चे फिट हैं। तो थोड़े दिनों के लिए मुझे लगता है कि मुझे इन्हीं के साथ रहना चाहिए। खाना तो जो टीम Bharati News को खिलाया गया वो बहुत ही डिलीशियस था, बिल्कुल घर जैसा फील था। आप लोगों को क्या मेस फैसिलिटी में फूड प्रोवाइड होता है?
हमें तो सारे नॉर्मल फूड जो घर के बने हुए खाने रहते हैं वैसे ही प्रोवाइड किए जाते हैं और काफ़ी मुझे कोई वैसे पर्सनली कोई शिकायत नहीं है खाने से आ, क्योंकि काफ़ी हेल्दी होता है और मॉर्निंग में भी टाइमिंग से हमें सारे फूड मिल जाते हैं।
तो मम्मी की याद नहीं आती है, ये ये कहना चाहती है कि खाना बहुत अच्छा बन रहा है और मम्मी को कहना है कि यहीं आके ट्रेनिंग ले लो, ऐसी बात है?
<laughs> बिल्कुल नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मम्मी से कोई कंपैरिजन नहीं है, बट वैसे कह सकते हैं अच्छा खाना बाकी जगह से काफ़ी अच्छा मिलता है।
अच्छा, ये वैसे जैसे हम ये कैंपस देख रहे हैं, इतना बड़ा कैंपस है, आप लोग खेल सकते हैं यहाँ पे वॉलीबॉल कोर्ट या फुटबॉल कोर्ट या अदर ऐसी स्पोर्टिंग एक्टिविटीज़ या ऐसी कोई चीज़ें आपके पास हैं कैंपस में?
यस मैम है, मतलब जिसको जो चीज़ करनी है, बास्केटबॉल पीछे कोर्ट है हमारा, और रनिंग के लिए मतलब शाम को लड़कियाँ जॉगिंग के लिए जाती है, प्रैक्टिस के लिए जाती है, तो सब कुछ अवेलेबल है, बस करने की नीड है।
मतलब बस अंदर से इच्छुकता होनी चाहिए and these women are really ready to go and jump the court, am I right? तो आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जो खुद से कहना चाहता हो, और ऑफ कोर्स सी बात है ये वीडियो आपके मैनेजमेंट तक ज़रूर जाने वाली है, तो उनसे कोई गुजारिश हो जो मेरे थ्रू आप करना चाहते हो, उसमें कोई कम, अगर कोई आपको लगता है कि कोई गुजारिश हमें करनी चाहिए तो एनीबडी वॉलेंटरली, कोई गुजारिश, पीछे बच्चे छुप के नहीं रहना है।
नहीं, एक्चुअली हमारे टीचर्स बहुत कोऑपरेटिव है, हमेशा कोऑपरेट करते हैं। बेशक हमें प्रैक्टिकल नॉलेज देनी हो या फिर लाइफ के लिए कुछ भी करना हो, वो हमेशा हमारा सपोर्ट करते हैं। तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंप्लेन नहीं है।
एक ऐसा भी फ़ेज़ आया था जब मैं अपनी पढ़ाई कर रही थी और हम, हर कोई इंजीनियर बन रहा था, हर किसी को बीटेक करनी थी, हर कोई दूसरा बंदा जाता था कि इंजीनियरिंग करनी है और मैंने सोचा नहीं इंजीनियरिंग नहीं करनी है, मुझे कैमरा माइक के साथ रहना है। तो आज इतनी सारी बच्चियों को बीटेक और इंजीनियरिंग की लाइन में जाते हुए देख के और इतने सारे होप्स के साथ देख के I am very happy and surprised. I wish you luck from team Bharati News. फिर भी मैं आप बच्चों से कहना चाहूँगी कि कोई ऐसी चीज़ जो आप मुझे बताना चाहते हो, जो आपकी तरफ से मैं आपके मैनेजमेंट को पहुंचाना चाहती हूँ। ये पीछे मेरी बच्चियाँ खड़ी हैं, कहाँ से हैं बेटा आप?
I am from Faridabad.
तो फरीदाबाद से अगर आना जाना होता है एक महीने में ही आप जाते होंगे, मैं ये समझूँ?
Yes ma'am.
मुझे लगता है यहाँ की जो टीचर्स हैं या यहाँ के जो मैनेजमेंट है, फिक्स स्केड्यूल तो नहीं है आप सबका कि एक महीने बाद ही छुट्टी मिलेगी? अच्छा ठीक है, ऐसा नहीं है।
ऐसा नहीं है।
तो क्या फैसिलिटीज़ हैं कि आप यहाँ से कैसे जा पाते हो?
यहाँ से ma'am bus bus time to time आती है, यूनिवर्सिटी के गेट से ही मिल जाती है, तो बस की फैसिलिटीज़ भी बहुत बढ़िया है। ऐसा नहीं है कि कुछ प्रोवाइड, फिर वहाँ से मेट्रो, दिल्ली मेट्रो से then Faridabad.
आप लोगों का शॉपिंग करने का मन नहीं करता है? शॉपिंग कॉम्प्लेक्स तो मुझे दिखा नहीं।
<laughs> यहाँ पर वैसे हम और चीज़ें ले सकते हैं जैसे फ्रूट्स वगैरह, ये सब तो इजीली अवेलेबल हैं। और अगर हमें कुछ क्लोथिंग वगैरह के लिए जाना हो तो वो भी यूनिवर्सिटी के बाहर ही यहाँ पर बहुत सारी शॉप्स भी हैं, वहाँ पर जा भी सकते हैं।
और अगर किसी को डोमिनोज का पिज्ज़ा खाना हो?
तो मैम वो हम थोड़ा वेट कर लेते हैं, कभी बाहर जाए तो खा लेते हैं।
<laughs> ऑनलाइन डिलीवरी सर्विस नहीं है यहाँ पे?
है मैम, है।
हाँ तो ये बोलो ना, जोमेटो हर जगह है तो आपको सर्विस मिल जाती है ना, नहीं आता है क्या यहाँ पे?
डोमिनोज, डोमिनोज नहीं आते, जोमेटो वगैरह आते हैं।
मतलब कुछ तो आना चाहिए ना, कब तक हम वो घर वाला खाना खाएंगे, वो कुछ आना चाहिए। अच्छा, मेरे को ये पता लगा कि ये कॉलेज को, आपकी यूनिवर्सिटी को नैक अभी अभी एक्रेडिटेट करके गया है और बी प्लस प्लस ग्रेड है, तो how are you feeling about it?
Ma'am, we are glad to have this grade and we are very thankful to NAAC for providing us this grade, and I think we deserve this.
Yeah, you actually deserve this. Talking to you and so positive minds, मैं इतने कैंपस में विजिट कर चुकी हूँ, मेरी टीम बहुत जगह जाती है, बट जिस जज्बे के साथ आप इतना पॉजिटिव इन्फ्लुएंस अपने यूनिवर्सिटी का दिखा रहे हो एंड your just statement कि we deserve this, this is really very proud feeling. I think ये कॉलेज को भी आप जैसे बच्चे होने का बहुत बड़ा प्राउड फीलिंग होगा, नहीं तो बच्चे इतनी जल्दी से अपने कॉलेज को ओन नहीं करते हैं। Thank you so much मेरे साथ जुड़ने के लिए। Thank you. Thank you बेटा। तो दोस्तों आपने देखा भगत फूल सिंह महाविश्वविद्यालय की बच्चियां यहाँ पर अपनी एक दुनिया में किस तरीके से कितनी खुश हैं। इतनी दूर अपने घर वालों से यहाँ पर अकेली रही हैं, लगभग एक महीना लग जाता है उनको अपने घर वालों से मिले हुए, बट इन लोगों ने, इन बच्चों ने यहाँ पर अपना खुद का एक शहर, अपनी खुद की एक दुनिया बसाई हुई है।
मैंने यहाँ पे कुछ ही बच्चों से बातचीत करी और आपसे भी उसको हमने रूबरू कराया कि बच्चे यहाँ पर कितने खुश हैं और कितना ज़ील उनके अंदर है अपनी पढ़ाई को लेके, अपनी एक्टिविटीज़ को लेके। तो ये था इनके साथ एक स्पेशल इंटरेक्शन। वैसे मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ साइन ऑफ करते हुए कि यहाँ पर मैंने भी अपनी टीम Bharati News के साथ वुमेन एम्पावरमेंट करा है। वैसे तो हम कैमरा पर्सन कहते हैं, बट मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। टीम Bharati News के साथ कैमरा वुमन वंशिका भाटिया।